नमस्कार दोस्तों आप सीके चैनल में आपका स्वागत है आज मैं दो रंग का एक बहुत ही कुपसुरत डिजाइन लाए हूँ जिसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में अपलाई कर सकते हैं चाहे हैं जैन स्वेटर में, लेडिस कार्डिकन में, जैकेट में, कोटी में, अच्छा रहे हैं और इसे बनाने के लिए चार के मल्टिपल फंदे चाहिए और एक फंदा एक्स्ट्रा तो मैं डिजाइन इसी के उपर बना रही हूँ आप इसे पहली लाइन समझें तो पहली लाइन में हम एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फ से हमारा दूसरी लाइन से हमारा डिजाइन शुरू होता है अब हम अपना दूसरा कलर अटाच कर लेंगे और दो फंदा हमको बुन लेंगे पहला फंदा स्लिप कर लेंगे और अगला फंदा सीधा दो फंदा बुनने के बाद तीसरे फंदे में हम अपने दूसरे रंगे उन फिर उनको सलाए में ऐसे लपेटेंगे और एक और उल्टा फंदा यानि तीसरे फंदे में हमने एक फंदे से तीन फंदा बनाया उल्टा बुनते हुए फिर अब पहले रंगे उनसे एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा ये सीधा फंदा है इसे हम सीधा बनाएंगे, उन अपनी ओर करनेंगे, अब next फंदे में, यानि चौत्य फंदे में हम एक बार उल्टा बनाएंगे, उन सलाय में ऐसे लपेटेंगे, और फिर एक बार और उल्टा फंदा, next फंदा हमारा सीधा है, तो इसे primary color से सीधा बनेंगे, next फंदा उल्टा है, उसे उल् अगला फंदा है तो इसे हम अपने सेकंडरी कलर से एक बार उल्टा बनाएंगे फिर उन सलाएं में ऐसे लपेटेंगे एक बार और उल्टा फंदा एक से तीन फंदा किया फिर हम तीन फंदे बुनेंगे पहला सीधा फिर उल्टा फिर सीधा तीन फंदे अपने प्रैमरी कलर से हमने सीधा उल्टा सीधा बुन लिया उन अपनी उर किया अगला फंदा उल्टा है तो जिसे हम अपने सेकंडरी कलर से उल्टा फंदा बनाएंगे उन सलाई में लपेटेंगे फिर एक उल्टा फंदा एक से तीन किया लास्ट में दो फंदे बचे हैं तो पहला फंदा सीध और edge stitch है इसे हम उल्टा बना banker अब design का दूसरा line और सामने से तो दो फंदे हैं पहला फंदा slip कर लेंगे अगला फंदा उल्टा बना बना लेंगے अब secondary color वाला फंदा है तो उन अपनी और करेंगे इन तीनों फंदों को हम उल्टा बना लेंगे तो तीन फंदा हमने उल्टा बना लिया उन दूसरी और करेंगे फिर तीन फंदा है तीन फंदा प्राइमरी कलर का है तो पहला फंदा उल्टा है उसे उल्टा बनेंगे नेक्स्ट सीधा उसे सीधा बनेंगे फिर उल्टा उसे उल्टा बुनेंगे और उन दूसरी तरफ कर लेंगे अब नेक्स्ट सेकेंडरी कलर वाले फंदे हैं इन तीनों को उल्टा बुनेंगे उन दूसरी और करेंगे अगले तीन फंदे प्राइमरी कलर के हैं तो इन तीनों फंदों को हम उल्टा सीधा उल्टा बुन लेंगे उन दूसरी और करेंगे अगले तीन फंदे प्राइमरी कलर के हैं इन तीनों को हम उल्टा बुन लेंगे उन दूसरी और किया, अगले तीन फंदे प्राइमरी कलर के हैं, तो इने हम उल्टा, सीधा उल्टा बुन लेंगे, अगला सेकेंडरी कलर का है, इन तीनों को उल्टा बुन लेंगे, उन दूसरी और करेंगे, लास्ट में दो फंदे आएंगे, तो पहला फंदा उल्टा और लास्ट फंदा एज स्टीच है उसे हम सीधा बूर देजाइन का अब तीसरा लाइन और रॉंग साइट दो फंदे प्राइमरी कलर के हैं पेला फंदा स्लिप कर लेंगे अगला फंदा सीधा बूर बूर लेंगे उन अपने और कर लेंगे अब secondary color के तीन फंदे हैं तो उन्हें हम सीधा बुलनेंगे एक, दो, तीन और उन अपनी और करेंगे अगले तीन फंदे primary color के हैं तो उन्हें हम सीधा, उल्टा और सीधा बुलनेंगे फिर उन्हें अपनी और करेंगे अगले तीन फंदे secondary color के हैं उन तीनों को हम सीधा बुलनेंगे एक, दो, तीन तो इसी तरह करते हुए हम सारे फंदे बुलनेंगे तीन फंदे बचेंगे तो सेकंड लास्ट सीधा और लास्ट फंदा आज स्टीच है उसे हम उल्टा बनेंगे अब डिजाइन का फूर्थ रो और फ्रंट सेट पहला फंदा स्लिप कर लेंगे अगला फंदा उल्टा और उन दूसरी तरफ कर लेंगे अब तीन फंदे ये secondary color वाले हैं तो उन अपनी और करेंगे तीनों को एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बना लेंगे उन दूसरी और करेंगे अगले तीन फंदे primary color के हैं तो उल्टा सीधा उल्टा उन दूसरी और करेंगे अगले तीन फंदे secondary color के हैं तो तीनों को एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बना लेंगे हम दूसरी ओर करेंगे अगले तीन फंदे प्राइमरी करर के हैं तो उन्हें हम उल्टा सीधा उल्टा बुन लेंगे सेकंडरी करर वाले फंदे तीन का एक कर लेंगे क्योंकि हमने इन्हें एक से तीन किया था तो वापस हम इन्हें तीन से एक कर लेंगे और ये फंदे जैसे दिख रहे हैं वैसे ही बुनते चले जाएंगे सेकंड प्रैमरी कलर वाले फंदे जैसे दिख रहे हैं उसको वैसे ही बुनेंगे और सेकंडरी कलर वाले फंदे तीन का एक कलेंगे उल्टा बुनते होगे चौत्था लाइन हमारा कम्प्लीट हो गया, अब हमें चाल लाइन प्रैमरी कलर से बुढ़ना होगा, एक फंदा उल्टा, मतलब जो फंदा उल्टा दिखाए दे रहा है उसे उल्टा, जो फंदा सीधा दिखाए दे रहा है उसे सीधा कि अब हमारा चार लाइन complete हो गया है primary color से और हम रॉंग side में हैं तो अब थोड़ा सा हम design में change करेंगे अब 4 पंदे हम बुनेंगे जो सीधा दिखा दिखाए दे रहा है उसे ल्वियर टो चार फंदे बुनने के बाद अब पाच में फंडे में हम secondary color से एक से तीन करेंगे उलटा बुना, उनको चड़ाया और एक बार और उलटा बुना फिर तीन फंडे primary color से सीधे यानि हमारा design बनना शुरू हो गया है फिर secondary color से उलटा बुना, उने चड़ाया फिर एक और उलटा फंडे एक से तीन किया फिर प्रैमरी कलर से सीधा उल्टा सीधा फिर उन अपनी और किया सेकंडरी कलर से उल्टा बना फिर उन चड़ाया और फिर इसी फंदे में उल्टा एक से तीन किया फिर लास्ट में 4 फंदे बचेंगे जिनने प्राइमरी कलर से हम जो उल्टा है उसे उल्टा जो सीधा है उसे सीधा बनेंगे अब सेकेंडरी कलर वाले फंदे को हम तीनो फंदो को उल्टा बनेंगे का यूर दूसरी और करेंगे सेकंडरी कलर वाले फंदे उल्टे दिखाय देरे हैं उनने उल्टे जो सीधे दिखाय देरे रहे हैं tutti इसि तरह करते हुए पूरी लाइन कम्पलेट करेंगे उन अपनी और करेंगे तीन फंदा उल्टा उन दूसरी और कर देंगे फिर प्रैमरी कलर से उल्टा सीधा उल्टा और लास्ट फंदा सीधा अब रॉंग साइट से प्रैमरी कलर वाले फंदे जो उल्टा उल्टा उसे सीधा बुल लेंगे और सेकेंडरी कलर वाले तीन फंदो को हम सीधा बुल लेंगे रॉंग साइट से भी सीधा बुल लेंगे अब तीन फंदे प्रैमरी कलर वाले सीधा उल्टा सीधा सीधा हुन अपनी और करेंगे सेकंडरी करवाले तीनों फंदे सीधा पुन देंगे इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे 12 लाइन और सामने से प्राइमरी करवाले फंदे जो सीधे दिखाए दे रहा है उसे सीधा और जो उल्टा दिखाए दे रहा है उसे उल्टा पुरनेंगे उन दूसरी और करेंगे, अब सेकेंडरी कलर वाले फंदे हैं, उन अपनी और करेंगे और इन तीनों फंदों को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए तीन का एक कलर लेंगे, उन दूसरी और करेंगे, प्राइमरी कलर वाले फंदे, उल्टा, सीधा, उल्टा, फिर सेक फिर एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बना लेंगे उन दूसरी ओर करेंगे प्रैमरी कलर वाले फंदे उल्टे सीधे उल्टे फिर उन अपनी ओर करेंगे तीनों फंदो को एक साथ लेंगे एक उल्टा फंदा बना लेंगे प्रैमरी कलर वाले फंदे उल्टे सीधे उ लाइन बनाने के बाद फिर हमें पाचवे लाइन से ये डिजाइन डालना हो तो फ्रेंट्स डिजाइन आपके सामने है मैंने कमी फंदे में बनाया है ये डिजाइन बहुत ही कुपसुरत दिखाई देगा तो फ्रेंट्स डिजाइन आपके सामने है सामने से ये ऐसा इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, डिजाइन को अपने दोस्तों में, अपने रिश्टदारों में शेर कीजिए, ताकि आने वाले वीडियो का नौटिफिकेशन आपको मिलता रहे, वीडियो देखने के लिए बहुत भूत धनेared,